हेलो भाइयों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे जो आज रात का अपना यहाँ पर टी टेन का मैच होने वाला है, ECS Gibraltar T10 का मैच होगा। यहाँ पर रात में दो मैच होंगे, सवा ग्यारह बजे और सवा एक बजे। तो उन मैचेस के बारे में मैं आपको पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर डिटेल में देने वाला हूं। बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है वो आपको लास्ट तक वॉच करना है। तो यहाँ पर अपन देखते हैं अब क्या कौन से प्लेयर के क्या स्टैट्स हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट जानकारी बता दूं कि ये मैच नंबर होने वाला है तेरह और चौदह, और मैच जो है वो रात में स्टार्ट होगा सवा ग्यारह बजे। पहला मैच रात में स्टार्ट होगा। मैच खेला जाएगा यूरोपा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गिब्राल्टार में मुकाबले खेले जा रहे हैं सारे, और वहीं पर ये मैच भी यहाँ पर होने वाला है। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। सबसे जरूरी काम क्या है भाइयों, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, देखो एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाओगे तो वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहां पर जो पहला कमेंट आपको मिलेगा ना, टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। और ज्वाइन होना जरूरी है क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट सारी की सारी आपको टेलीग्राम चैनल पे ही देखने को मिलेगी। ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। अब देखो, सबसे पहले यहाँ पर बात करें अपन तो अब तक क्या हुआ है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो जो दस मैचेस हुए थे यहाँ पर, उसमें से छह जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और चार में चेज हुआ है। तो मतलब यहाँ पर ना टॉस का कोई उतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। एवरेज स्कोर यहाँ पर अस्सी से सौ बनता है, बैलेंस सरफेस रहता है, बारिश के यहाँ पर अब तक कोई भी चांसेस मुकाबले में नहीं है, ये चीज ध्यान में रख के आप चलिएगा। अब देखो, पहले यहाँ पर अपन बात कर लेंगे जो यहाँ पर टीम है आरजीसी, इनकी क्या प्लेइंग इलेवन थी लास्ट मैच में, बैटिंग ऑर्डर के साथ में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं। इनकी तरफ से आप देखो ओपन किया था लास्ट मैच में आदित्य अटोलोयो ने, उनके साथ में आए थे इयान लेटिन, फिर आए थे यहाँ पर जूलियन फ्रियोन, उनके बाद में यहाँ पर आए थे निखिल अडवाणी, जोसेफ मार्पलस, दयालन टेलर, फिर ऐसे आए थे टी रमगे, सुखजीत सिंह, मोहम्मद रोशन, उनके बाद में क्रिस्टोफर गोमिला और उनके साथ में जचेरी सिम्पसन यहाँ पर नंबर ग्यारह पर आए थे। तो ये इनका प्लेइंग इलेवन था with batting order last match का, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। अब मैं यहाँ पर इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ आपको स्टेट्स भी इनके बता देता हूं कि कौन से प्लेयर के क्या स्टेट्स थे लास्ट मैच तक। तो आप यहाँ पर देखो ध्यान से कि देखो यहाँ पर ओपन किया था आदित्य अटोलोयो और इयान लेटिन, दोनों ने यहाँ पर ओपन किया था। आदित्य अटोलोयो की अगर मैं बात करूँ ना, तो इसने देखो जो चार मैचेस खेले हैं उसमें अगर आप देखोगे चार ओवर इसने डाले हैं, विकेट इसके नाम एक है, बल्ले से अगर आप देखोगे एक है, उनसठ नोट आउट है, इकहत्तर नोट आउट है और उन्नीस है। तो काफी अच्छा रिकॉर्ड है इसका बैटिंग से। बॉलिंग भी ये करवा रहा है, लेकिन बॉलिंग थोड़ी इसको मतलब फिक्स नहीं है कि भाई दो ओवर डालेगा, इसके ओवर कटते भी हैं। इयान लेटिन की बात करूं तो देखो पहले अगर आपने देखे होंगे ना मैच इसके जो स्टार्टिंग के दो मैच थे, वहां पर इसने सिर्फ बैटिंग की। आप देखो ग्यारह है, आठ है, फिर चौंतीस है। लास्ट मैच में नौ रन के साथ साथ इसको एक विकेट भी मिला था और पूरे इसने दो ओवर डाले थे। तो ये चीज ध्यान में रखना, अगर ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करवा रहा ना तो फिर ये बंदा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पिक बन जाता है। ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। फिर आएंगे ऐसे जूलियन फ्रियोन। वैसे तो ज्यादातर आपने इनको ओपन करते हुए देखा होगा, लेकिन जो पहले दो मैच खेले दोनों में वन डाउन खेले, कुछ खास इन्होंने किया नहीं है, जीरो और एक है। अड़तीस टी टेन में छह सौ बारह रन जरूर है, लेकिन अभी तक परफॉर्मेंस नहीं है। स्मॉल लीग में मैं बिल्कुल नहीं रखने वाला हूं। निखिल अडवाणी की बात करूं तो ओब्रेक बॉलिंग डालता है, नंबर चार पे बैटिंग करता है। आप देखो चार मैच में पांच ओवर डाल के इसके नाम ना चार विकेट है और बल्ले से भी अगर आप देखोगे अठारह और आठ not out है। इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाला है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा। बात करें यहाँ पर जोसेफ मार्प्लस, जो कि विकेट कीपिंग यहाँ पर करता है। देखो तीन नो बैटिंग नो बैटिंग चार, बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, आप छोड़ सकते हो। दयालन टेलर की बात करूं तो पहले मैच में इसने तीस रन किए, एक ओवर डाला, विकेटलेस था। उसके बाद में आप देखोगे दस not out, तेरह not out, तेरह not out है। तो मतलब सिर्फ बैटिंग से पॉइंट दे रहा है, बॉलिंग ये करवा नहीं रहा। बस दिक्कत क्या है कि बैटिंग जो है ना काफी नीचे कर रहा है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। मतलब नंबर छह बहुत नीचे हो जाता है टी टेन के अंदर, ये चीज आप समझना। अब देखो यहाँ पर अपन देखें स्टेट्स की बात तो टी रमगे आएंगे, टी रमगे आपको दिख जाएंगे। नंबर सात पर आपको टी रमगे यहाँ पर दिखेंगे। इनके नाम अगर आप देखो तो देखो चार मैचें खेले हैं, उसमें तीन ही ओवर डाले, विकेट कोई नहीं है। तो इनको आप स्मॉल लीग में तो नहीं, ग्रैंड लीग की जो टीम बनाओगे ना आप रिस्की वाली, उनमें आप ट्राई कर सकते हो। स्पेशली जब इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तब आप इनको ट्राई कर सकते हो। सुखजीत सिंह आएंगे, इनकी बात करूं तो ये इनके एक मेन बॉलर है। आप इनके नाम देखो, चार मैचेस में सात ओवर डाल के पांच विकेट है और बल्ले से अगर आप देखोगे तो सात रन की एक पारी भी इन्होंने यहाँ पर खेली हुई है। बात करें यहाँ पर मोहम्मद रोशन की, तो देखो इनको क्या हो रहा है कि पहले मैच में बॉलिंग नहीं मिली, उसके बाद में अगले दोनों मैच में दो दो ओवर डाले, विकेट लेस थे, फिर बॉलिंग नहीं मिली। तो मतलब इनका ना ओवर करवाना फिक्स नहीं है, ये चीज आप ध्यान में रखना। सी गोमिला की बात करूं, दो मैच खेले, दोनों में इनको ना तो बैटिंग मिली है ना बॉलिंग मिली है। इक्कीस टी टेन में तेरह रन तीन विकेट है, तो इनका भी रिकॉर्ड उतना खास नहीं है। जचेरी सिम्पसन, ये जो बॉलर है ना, इस पे आपको ध्यान देना है। ये ऐसा बंदा है जो डेथ में बॉलिंग डालता है और वो भी स्पिनर होके। आपने देखा होगा लास्ट मैच में भी नवा ओवर डाला था इसने, चार मैच में छह ओवर डाल के इसके नाम तीन विकेट है। इंपॉर्टेंट बॉलर है, अड़तीस मैच में भी इसके नाम बत्तीस विकेट है। तो ये चीज आप ध्यान में रखना, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक एक बन जाता है जचेरी सिम्पसन, स्पेशली जब इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही हो। इनके अलावा अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूं तो बेंच पर इनके काफी सारे प्लेयर हैं, तो उनके भी स्टेट्स मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हो। स्टार्टिंग ओवर कौन डाल रहे थे, सुखजीत सिंह और निखिल अडवाणी। डेथ में कौन आ रहा था, आदित्य अटोलोयो, जचेरी सिम्पसन और इयान लेटिन आपको डेथ में दिख रहे थे। तो ये इनके बेंच पर प्लेयर हैं। इनके अलावा भी और भी प्लेयर यहाँ पर बेंच पर थे इनके, जिनके मैंने सबके स्टेट्स यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो जिससे आपको हेल्प हो जाएगी अगर कोई भी खेलता है। बाकी मैं टेलीग्राम चैनल पे भी स्टेट्स इनके बता ही देता हूँ, ये चीजें हमें रखना। बात करें यहाँ पर दूसरी टीम यानी कि तारिक की टीम की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो इनकी टीम का क्या बैटिंग ऑर्डर रहा था लास्ट मैच में, क्या प्लेयर के स्टेट्स रहे थे, वो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो देखो इनकी तरफ से ओपन किया था लोर्ने बंस और यहाँ से अलेक्जेंड्रा हिलमैन ने, फिर आए थे मैथ्यू विलन, फिर आए थे कबीर मीरपुरी, अविनाश पाई। अविनाश पाई अगर आपने देखा हो ना पहले ओपन कर रहा था लेकिन इसको भी इन्होंने नीचे भेज दिया। फिर आए थे जैक हेरोक्स, ए जानी, सीन यहाँ से सीन डेलगाडो, इनके बाद में लुकास और इनके बाद में जैक हेरोक्स और फिर टॉम बेटसन आपको नंबर 11 पर दिख जाएंगे। तो ये इनकी टीम का यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर था लास्ट मैच के अंदर। अब देखो इनकी अगर यहाँ पर आप देखो आगे तो देखो यहाँ से ना ओपनिंग इनकी तरफ से कौन कर रहे हैं, लोर्ने बंस और उनके साथ में आ रहे हैं अलेक्जेंड्रा हिलमैन। ये चीजें हमें रखना। लोर्ने बंस की बात करूं बहुत ही तगड़ा प्लेयर है, मतलब बॉलिंग ये कमाल की करता है, बैटिंग कमाल की करता है। आप देखो तीन मैच खेला है बंदा, छह ओवर डाले इसने, उसमें इसके नाम आठ विकेट है और बल्ले से भी आप देखोगे तीन not out, तिरानवे not out, छह है। तो कैप्टनसी का बहुत अच्छा चॉइस है। अलेक्जेंड्रा हिलमैन सिर्फ बैटिंग करेगा और विकेट कीपिंग करेगा। अठारह, पचास, इक्यावन not out, आठ है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। नंबर तीन पर कौन आ रहे हैं, मैथ्यू विलन। इनका देखो बॉलिंग करवाना फिक्स नहीं है। आप देखो चार मैच में इन्होंने डाले हैं चार ओवर, उसके अंदर इनके नाम दो दो विकेट है और बल्ले से आप देखो नौ जीरो, तो बॉलिंग करवाना इनका फिक्स नहीं है, ये चीज ध्यान में रखना। कबीर मीरपुरी बहुत अच्छा ऑलराउंडर है, अगर इसको पूरे दो ओवर मिलते हैं ना तो बहुत अच्छा काम करके देता है। चार मैच में आठ ओवर डाल के चार विकेट है, बल्ले से यहाँ पर दो और तिरसठ है। चौबीस टी टेन में आप देखो एक सौ उनासी रन, सोलह विकेट इसके नाम है, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। बात करें यहाँ पर अविनाश पाई पहले ओपन कर रहा था लेकिन अभी थोड़ा नीचे बैटिंग कर रहा है। इसके नाम आप देखो तीन मैच खेला है, उसके अंदर चार ओवर डाल के आप देखोगे दो विकेट है और बल्ले से तिरासी और अड़तालीस not out है, काफी अच्छा रिकॉर्ड है। जैक हेरोक्स बॉलर बहुत अच्छा है, जैक हेरोक्स दो मैच में चार ओवर डाल के एक विकेट है, ओवरऑल सत्ताईस टी टेन में सत्रह विकेट है, उनतालीस ओवर डाल के, ये चीज आप ध्यान में रख के चलेगा। बाकी प्लेयर के स्टेट्स अगर अपन यहाँ पर देखें तो नंबर सात पर आपको कौन दिख जाएंगे, नंबर सात पर आपको दिख जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो अशेष जानी आपको दिख जाएंगे। अशेष जानी का भी आप देखो जीरो, फिर खेलानी, फिर नो बैटिंग, फिर एक not out, तो कुछ खास रिकॉर्ड इसका है नहीं। सीन डेलगाडो की बात करूं तो दो रन, फिर खेलानी, फिर नो बैटिंग, फिर नो बैटिंग, तो इसका भी रिकॉर्ड बिल्कुल अच्छा नहीं है। लुकास गोल्डिंग का आप देखो एक not out, फिर खेलानी, फिर नो बैटिंग, फिर नो बैटिंग है। और यहाँ से जैक जैक्सन की बात करूं तीन मैच में एक ओवर डाला है, बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड नहीं है। और यहाँ पर टॉम बेटसन भी दो मैच खेला है जिसमें इसने कुछ भी खास परफॉर्मेंस नहीं दिया है। तो इनके जो मेन प्लेयर थे, मेन जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर थे, वो अगर आप यहाँ पर देखोगे ना तो यहाँ पर जो इनके टॉप सिक्स हैं इनमें इनके मेन प्लेयर है। जैसे कि अगर आप देखोगे यहाँ पे लोर्ने बंस बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, हिलमैन बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, यहाँ से कबीर मीरपुर इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, अविनाश पाई हैं, जैक हेरोक्स हैं। और अगर आप सिक्स प्लेयर देखो इंपॉर्टेंट तो मैथ्यू विलन इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ये चीज आप ध्यान में रख के चलिएगा, तो कौन से प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो भी आपको पता होना जरूरी है। अब देख लेते हैं इनके बेंच पर प्लेयर क्या है और स्टार्टिंग डेथ ओवर। तो इनकी तरफ से स्टार्टिंग और डेथ में कौन आता है, तो स्टार्टिंग ओवर यहाँ पर डालते हैं जैक हेरोक्स और लोर्ने बंस, और डेथ में कौन आएगा, डेथ में आएंगे जे जैक्सन, टी बैटसन, अविनाश पाई। ये लास्ट मैच का है। बाकी ये बेंच पर प्लेयर है। इनके अलावा अगर आप देखोगे तो और भी प्लेयर आपको बेंच पर दिख जाएंगे, जैसे कि ये भी इनके बेंच पर प्लेयर है। और देखो अब देखो मैंने सारी चीजें आपको समझा दी, लेकिन फाइनल टीम और फाइनल अपडेट्स जो रहेंगी, जैसे कि इनका ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर जो भी आएगा और लास्ट मोमेंट अपडेट जितनी भी आएंगी, सबकी सब आपको मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पे। और टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होने का तरीका बहुत ही सिंपल है। देखो एक तो आपको जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरा, आप कमेंट सेक्शन में चले जाओ तो वहां पर जो पहला कमेंट है उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ही सकते हो। अभी देख लेते हैं यहाँ पर डेमो टीम। तो देखो डेमो टीम की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ ना आपसे, तो डेमो टीम में आप देखो मैंने यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है ए हिलमैन को, और बैटिंग सेक्शन से रखा है Ian Latin, Nikhil Advani, Matthew Willan, और बात करूं ऑलराउंडर सेक्शन की अविनाश पाई, कबीर मीरपुरी, अदितो अटोलोयो, लोर्ने बंस, जे केरोक्स और सुखजीत सिंह, और बॉलिंग सेक्शन से मेरे जवचेरी सिम्पसन को मैंने यहाँ पर पिक किया हुआ है। बात करूं मैं यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन मेरे यहाँ पर है लोर्ने बंस, जो कि आपको ओपनिंग करते नजर आएंगे। साथ के साथ में ये बहुत अच्छी बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, और अविनाश पाई मेरे वीसी हैं। बाकी फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिलेंगी टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लीजिए। ये वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you.